हेलो बच्चों, आज हम करेंगे ncert class third English की poem how creatures move. Creatures क्या होते हैं? क्रिएचर्स होते हैं कोई भी जीव जंतु, कोई भी प्राणी, चाहे इसमें इंसान हो, जानवर हो या पशु पक्षी हो, ये सब क्रिएचर्स होते हैं। The lion walks on padded paws. Padded होता है गद्देदार, पॉज होता है पंजे, वॉक का मतलब होता है चलना। जो लायन है वो चलता है अपने गद्देदार पंजों पर। The squirrel leaps from limb to limb. Limb होती है टहनियाँ, लीप्स होती हैं छलांग लगाना। जो गिलहरी है वो टहनियों पर छलांग लगाती है। While fleas can crawl. Fleas होता है मक्खियाँ, क्रोल होता है रेंगना। स्ट्रेट अप अ वॉल, सीधी दीवार पर। तो जो मक्खियाँ हैं वो सीधी दीवार पर क्रॉल कर सकती हैं। And seals can dive and swim. जो सील होती हैं वो डाइव कर सकती हैं और स्विम कर सकती है। डाइव का मतलब होता है डुबकी लगाना, स्विम का मतलब होता है तैरना। The worm he wiggles all around. और जो वॉर्म्स होते हैं वो विगल करते हैं चारों तरफ। विगल का मतलब होता है टेढ़े मेढ़े होकर चलना। The monkey swings by his tail. Monkey झूलते हैं अपनी टेल से। स्विंग का मतलब होता है झूलना, टेल होती है मंकी की पूंछ। And birds may hop upon the ground. और जो बर्ड्स होती हैं वो होप कर सकती हैं, कूद सकती हैं ग्राउंड पर। और spread their wings and sail. और अपने पंख फैला सकती हैं। विंग्स होता है पंख, स्प्रेड होता है फैलाना, और सेल तैर सकती हैं। But boys and girls have much more fun. लेकिन जो बॉयज़ हैं गर्ल्स हैं वो ज़्यादा मज़े कर सकते हैं। दे लीप, वे कूद सकते हैं, डांस कर सकते हैं, वॉक कर सकते हैं और भाग सकते हैं। तो इसलिए जो बॉयज़ और गर्ल्स हैं वो ज़्यादा मज़े कर सकते हैं। अब इसमें न्यू वर्ड्स कौन से हैं? इसमें है पैडेड। पैडेड का मतलब होता है गद्देदार। लिम्ब, लिम्ब का मतलब होता है टहनियाँ। क्रोल का मतलब होता है रेंगना। डाइव का मतलब होता है डुबकी लगाना। और विगल होता है टेढ़े मेढ़े होकर चलना। नेक्स्ट है reading is fun. Underline all the action words in the poem. इस पोएम में जितने भी एक्शन वर्ड्स हैं उन्हें आपको अंडरलाइन करना है। एक्शन वर्ड्स कौन से होते हैं? एक्शन वर्ड्स वे होते हैं जिन वर्ड्स से हमें किसी एक्शन का, किसी काम का पता चलता है कि कोई काम किया जा रहा है, कोई एक्शन किया जा रहा है, वे होते हैं एक्शन वर्ड्स। तो चलिए देखते हैं इस पोएम में कौन-कौन से एक्शन वर्ड्स हैं। फर्स्ट है वॉक्स। वॉक्स मतलब चलना। फिर है लीप्स, कूदना। उसके बाद है क्रॉल, रेंगना। फिर है डाइव, डुबकी लगाना। स्विम, तैरना। विगल, टेढ़े मेढ़े होकर चलना। स्विंग, झूलना। हॉप, कूदना। स्प्रेड, फैलाना।
उसके बाद है लीप, कूदना, डांस, नाचना, वॉक, चलना, रन, भागना। तो इस पोएम में ये एक्शन वर्ड्स हैं। नेक्स्ट है talk time. Why do boys and girls have the most fun? जो बॉयज़ हैं और गर्ल्स हैं उनके मज़े ज़्यादा कैसे हैं? Boys and girls have more fun because they can leap, dance, walk and run around. Boys और गर्ल्स ज़्यादा मज़ा इसलिए कर सकते हैं क्योंकि वे कूद भी सकते हैं, डांस भी कर सकते हैं, चल भी सकते हैं और भाग भी सकते हैं। इसलिए जो बॉयज़ हैं और जो गर्ल्स हैं वे ज़्यादा मज़ा कर सकते हैं। नेक्स्ट है let's write. Match the words in column A with those in column B. अब आपको यहाँ पर कुछ वर्ड्स दिए गए हैं जिन्हें आपको मैच करना है। कॉलम ए के वर्ड्स को कॉलम बी के वर्ड्स के साथ में आपको मैच करना है। तो लोयन क्या कर सकता है? जो लायंस है वो वॉक कर सकता है, स्क्वायरल लीप कर सकती है, फ्लीज क्रॉल कर सकती है, सील डाइव कर सकती है, वॉर्म विगल कर सकते हैं, monkey can swing, birds can hop. आपको ये सब अपनी book में करना है, आपको अपनी book में इन्हें मैच करना है। नेक्स्ट है now make sentences of your own using the matching words. नीचे आपको सॉरी बच्चों, जो ऊपर आपने वर्ड्स मैच किए थे उनका यूज़ करके अब आपको कुछ सेंटेंसेस बनाने हैं। एक एग्जाम्पल आपके लिए दिया गया है, the seals dive into the icy water. जो सील है वो डाइव करती है ठंडे पानी में। आइसी वाटर बहुत ही ठंडा पानी होता है। अब हम नए जो सेंटेंसेस हैं वे बना लेते हैं। Lions walk proudly in the jungle. Lion जो होता है जंगल में प्राउडली चलता है। The squirrels leap around the banyan tree. Banyan tree के चारों तरफ स्क्वायरल लीप करती है, कूदती है। The fleas crawl on the wall. जो मक्खियाँ होती है वो दीवार पर क्रॉल करती है। The worms wiggle on the ground. जो वॉर्म्स होते हैं वो ग्राउंड पर विगल करते हैं, टेढ़े मेढ़े होकर चलते हैं। The monkey swing on the branches of the tree. Monkey tree की ब्रांचेस पर स्विंग करते हैं, झूलते हैं। The birds hop on the ground. जो बर्ड्स होती हैं वो ग्राउंड पर कूदती हैं। Movement words from slow to fast. अब आपको यहाँ पे नीचे कुछ वर्ड्स दिए गए हैं जिन्हें आपको उनकी मूवमेंट के accordingly slow to fast arrange करना है। जो वर्ड सबसे स्लो है वो है क्रोल। क्रोल का मतलब होता है रेंगना। उसके बाद है वॉक, चलना। फिर है होप, कूदना। उसके बाद है रन, भागना।
ऐसे ही आपको इन्हें अरेंज करना है। नेक्स्ट है underline the letters which are silent in the following words. आपको नीचे जो वर्ड्स दिए गए हैं उनमें कुछ लेटर हैं जो कि साइलेंट हैं, आपको उन्हें अंडरलाइन करना है। साइलेंट लेटर वे होते हैं जिन्हें हम लिखते तो हैं लेकिन जब हम वर्ड को पढ़ते हैं, प्रोनाउंसिएशन उसको वर्ड का करते हैं तो उस लेटर की जो साउंड है वो नहीं आती है। जैसे वॉक है, वॉक में एल की साउंड नहीं आती है, स्ट्रेट में जी एच की साउंड नहीं आती है, मोर में ई की साउंड नहीं आती है। ऐसे ही है कोट, कोट में भी जी एच की साउंड नहीं आती है, काम में एल की साउंड नहीं आती है और टॉक में भी एल की साउंड नहीं आती है। साइलेंट वर्ड्स लिखे जाते हैं लेकिन इनको पढ़ा नहीं जाता है। फिर है से अलाउड। नीचे कुछ वर्ड्स दिए गए हैं जिन्हें आपको ज़ोर से पढ़ना है। फर्स्ट है स्क्वेरल, फिर है क्वेश्चन। स्क्वेरल का मतलब होता है गिलहरी, क्वेश्चन होता है प्रश्न, क्वीन होता है रानी, किल्ट होता है रजाई, फिर है क्वाइट, क्वाइट का मतलब होता है शांत, उसके बाद फिर है क्वाइट, इस क्वाइट का मतलब होता है अत्यंत, काफ़ी सारा। फिर आपको यहाँ पर कुछ लाइनें दी गई हैं जिन्हें भी आप पढ़ सकते हैं। Squirrel squirrel on the tree, running quiet as can be, quickly quickly come catch me. Next है what do you do when you are bored. जब आप बोर होते हो, बोर हो जाते हो, तब आप क्या करते हो। यहाँ पर दिया गया है Lakshmamma sing a song when she is bored. जो लक्ष्मम्मा है जब वो बोर होती है तो वो गाना गाती है, sing a song. Ratnakar reads a book, Ratnakar एक किताब पढ़ता है। Gopal talks to his friend, Gopal अपने दोस्तों से बातें करता है। अंजय राइट्स अ स्टोरी, जो अंजय है वो एक स्टोरी लिखता है। Leelamma goes for a walk, Leelamma walk के लिए जाती है। प्रभा, प्रभाकर गोज टू स्लीप, और जो प्रभाकर है वो सोने चला जाता है जब वो बोर हो जाता है। What do you do when you are bored, जब आप बोर हो जाते हो तो आप क्या करते हो, आपको यहाँ पर बताना है। तो या तो आप टीवी देखते हो या खेलने चले जाते हो, आप जो भी करते हो यहाँ पर आप वो लिख सकते हो। तो बच्चों ये हमारा चैप्टर हो गया है। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओके बच्चों, बाय।